Hey hello hello welcome to my YouTube channel Crack Medico. So हालांकि बहुत लंबे समय से जो है मैं वीडियो आप लोगों के साथ नहीं शेयर कर पा रहा था और वीडियो अपलोड नहीं हो पाई, उसके लिए सॉरी सभी लोगों को। और wish you each and every students, every person happy new year, जो भी इस वीडियो को देख रहे हो। और आज की वीडियो जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि uh, बहुत सारे बच्चों से मेरा डिस्कशन हुआ, बहुत सारे लोग जो है वो मैसेज करते कि आ, सर जो है स्टडी प्लान के बारे में कुछ बताइए, बहुत सारा निगेटिव हो रहे हैं, एग्ज़ाम का क्या करेंगे, कैसे प्रिपरेशन करेंगे। तो ये पूरी की पूरी वीडियो जो है मोस्टली उसी पे रिलेट है। और मान के चलिए कि आपका एग्ज़ाम जो है वो मई में होना है, क्योंकि टेंटेटिव डेट जो है वो ऑफिशियल साइट पे भी मई ही उन्होंने अभी लिखा हुआ है। तो हमें प्रिपरेशन ऐसे करनी है कि हमारा एग्ज़ाम मई में होना है। ओके, कैसे करना है, किस तरीके से करें, क्योंकि ऑफलाइन कोचिंग भी नहीं चल रही है और सारा चीज़ ऑनलाइन माध्यम के थ्रू हो रहा है। तो थोड़ा सा मैं अपने सजेशंस आप लोग के साथ शेयर करने की कोशिश करूंगा कि कैसे आप लोग अपना सिलेबस कवर कर सकते हो और कैसे बहुत इजी फॉर्मेट में आप लोग अच्छे से जो है मार्क्स ला सकते हैं। प्लीज़ इस वीडियो को ध्यान से सुनिएगा और वीडियो को ज़्यादा से लोगों तक शेयर करिएगा। और प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और दूसरे लोगों तक भी इसको पहुंचाएं ताकि उन सारे बच्चों को हेल्पफुल हो सके जो ऑनलाइन एजुकेशन नहीं कर पा रहे या उनको नहीं पता कैसे कर रहे हैं। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स जो है आप लोगों के साथ शेयर करनी है। सबसे पहली चीज़ वो ये है कि आप लोगों को ओके कृपया करके जितने भी बच्चे वीडियो देख रहे हैं या जितने लोग तैयारी कर रहे हैं, आपको किसी भी इंसान के लिए खुद को प्रूफ करने की जरूरत नहीं है। आपको प्रूफ नहीं करना है, आपको क्या करना है, आपको इम्प्रूव करना है। ओके, आपको क्या करना है, आपको इम्प्रूव करना है। ठीक है, आपको किसी को प्रूफ करने की जरूरत नहीं होनी चाहिए। ओके, नेक्स्ट थिंग कि जो आपका की फैक्टर है, इस की फैक्टर के बारे में अगर मैं बात करूं तो सबको पता है सबसे इंपॉर्टेंट की फैक्टर जो है आप लोगों का है, जितना ज्यादा आप लोग क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, आप चाहे जितनी टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लीजिए, चाहे जितने क्वेश्चन पेपर सॉल्व कर लीजिए, कुछ भी कर लीजिए, लेकिन अगर आप लोग प्रॉपर ढंग से क्वेश्चन को सॉल्व नहीं करेंगे, कितना भी थ्योरी आप पढ़ लेंगे, आपका सिलेक्शन नहीं हो सकता। हो सकता है आप लोग को सुनने में बुरा लग रहा हो, बट ये रियलिटी है। अगर आप क्वेश्चन को सॉल्व नहीं करेंगे देन फिर आपका सिलेक्शन नहीं हो सकता। सो, आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन को सॉल्व करना है। ओके, नेक्स्ट चीज जो है वो है कि आपको थिंक अबाउट प्रेजेंट, आज के बारे में सोचिए, कल क्या हुआ था, कल क्या होगा, इसके बारे में आपको सोचने की जरूरत नहीं है। अभी में जीने की कोशिश करिए और अभी के टाइम को बेस्ट करिए। ओके, एक जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है, ये इसके बिना जो है आपका लाइफ में कुछ नहीं हो सकता। मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ, ध्यान से इस पॉइंट को सुनिएगा, क्योंकि इस चारों पॉइंट में से कोई भी ऐसा पॉइंट नहीं जो आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं एग्जाम के लिए। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि बच्चे क्या करते हैं कि पढ़ते बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है, लेकिन क्वेश्चन को सॉल्व नहीं करते। मैं आपको एक फॉर्मेट में करके भी दिखाऊंगा कि अगर आप लोग कैसे कर सकते हैं। देखिए, आपको फिजिक्स में पचास, सॉरी, आपको फिजिक्स में बीस क्वेश्चन, केमिस्ट्री में बीस क्वेश्चन और बायो में पचास क्वेश्चन डेली आपको सॉल्व करने ही पड़ेंगे। अगर आप ये नहीं करेंगे आपके मार्क्स डाउन हो जाएंगे। अब कैसे बेनिफिशियल है मैं आप लोग को ये भी बताता हूँ। देखिए ये आपको किस तरीके से बेनिफिट होगा। मान लीजिए आप बायो में जो है पचास क्वेश्चन किए, ओके, आपने बायो में पचास क्वेश्चन सॉल्व किए। जब आप पचास क्वेश्चन सॉल्व करेंगे यानी कि पर डे आप पचास क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, पर डे अगर आप पचास क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं तो तीस दिन में जो है आप कितने क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, मल्टीप्लाई बाई तीस, यानी कि आपके पंद्रह सौ क्वेश्चन हो गए। आप सोचिए पंद्रह सौ क्वेश्चन अगर आप एक टॉपिक एक महीने में अगर सॉल्व करेंगे तो आप सोच सकते हैं कि आपके पास पाँच छः महीने हैं अभी एग्जाम के, आठ हज़ार दस हज़ार क्वेश्चन आप सॉल्व कर डालेंगे। और मैं लिख के गारंटी के साथ बोल सकता हूँ, आप ये चीज़ें फॉलो करिए, इतने क्वेश्चन आप डेली लेके चलिए टारगेट में, आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक सकता। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि सर मेरा पढ़ा हुआ नहीं कैसे कर ले। सर बायो में, फिजिक्स में, केमिस्ट्री में किसी भी टॉपिक आपका नहीं पढ़ा हुआ हो, आप हैबिट में लेकर आइए क्वेश्चन सॉल्व करने का, उसका सोल्यूशन देखिए, नहीं समझ में आ रहा आप हमको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछिए, मैं आपके क्वेश्चन को रिस्पॉन्स करूंगा। बट इतने क्वेश्चन आपको पर डे टारगेट में लेके चलने ही चलना है। ओके, देखिए बहुत सारे लोग बोलते हैं कि आ, मेरा जो है माइंड फोकस नहीं हो पा रहा है, टेंशन फ्री नहीं हो पा रहा है। टेंशन फ्री का एक सिंपल सा सोल्यूशन है, ध्यान से सुनिएगा। अगर आपने जो काम डिसाइड किया वो काम आप जैसे कंप्लीट कर लेते हैं, आपका माइंड टेंशन फ्री हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए हमने सोचा कि आज हमने जो है फिजिक्स में वेक्टर टॉपिक पढ़ना है, हमने वेक्टर टॉपिक पढ़ लिया। जैसे आप वो टॉपिक पढ़ लेंगे और क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, आपसे हो या ना हो वो बात अलग है, लेकिन जो आपने डिसाइड किया टारगेट, अगर वो टारगेट जैसे अचीव होता है आपका माइंड रिलैक्स हो जाएगा, ठीक है मेरा काम तो हो गया आज, ठीक है। जब काम वो नहीं पूरा होता है देन फिर दिमाग में टेंशन घूमनी स्टार्ट होती है। तो टेंशन फ्री रखने के छोटे छोटे जो है आप लोग टारगेट लेके चलिए, और ये चीज़ जो मैंने बताई है ये चीज़ आपको फॉलो जरूर करनी है। ओके, फॉलो करिए और मुझे जो है आप एक वीक के अंदर जो है प्लान बताइएगा पूरा आपका क्या अचीवमेंट हुई।
नेक्स्ट चीज जो सबसे इंपॉर्टेंट है, और इसका मैं चाहूंगा कि हर एक बच्चा मुझे कमेंट बॉक्स में करके जरूर अपडेट दे, अपडेट देगा कि इस डेट के बीच में आपका अचीवमेंट क्या रहा, ठीक है। उसके लिए मैंने क्या बोला कि फिजिक्स में आपको, ओके, फिजिक्स में आपको क्या करना है, आपको ये टॉपिक जो है पढ़ने हैं, vector, logic gate, NLM, semiconductors, friction, circular motion, rotation, ये सारे टॉपिक आप लोगों को 31 जनवरी या फिर 5 फरवरी तक ये कंप्लीट करने हैं। मैं बहुत ज़्यादा टॉपिक आप लोग के नहीं दे रहा हूँ, आप इतना करिए, उसके बाद मैं आगे का प्लान आपको डिस्कस करूंगा, ओके। और ये वो टॉपिक है जिनमें से आप कम से कम 10-12 क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। सेम वही चीज़ जो है आपकी इसके लिए भी है और सेम आप लोग का इसके लिए। आप लोग ये चीज़ फॉलो करनी स्टार्ट करिए, आपको बेस्ट बेनिफिट होगा, ओके। और दूसरा एक और चीज़ है, बहुत सारे लोग जो है खिचड़ी आ रही है, लोग मकर संक्रांति सेलिब्रेट करने जा रहे होंगे। मैं आप लोगों से बोलूँगा कि अगर आपको कोई भी फेस्टिवल सेलिब्रेट करना भी है, ठीक है, तो ऐसे ही मत सेलिब्रेट करिए कि चल दिए मुंह उठा के और सेलिब्रेट कर रहे हैं, ठीक है भैया। खिचड़ी खानी है तो टारगेट बनाइए, और टारगेट क्या बनाइए कि फिजिक्स में हमारे पास अभी आज 6 तारीख है, अभी हमारे पास लगभग आठ छः चौदह, आठ दिन बचे हुए हैं। 8 दिन में हम जो है इतने टॉपिक, कम से कम ये तीन टॉपिक, ये तीन टॉपिक इसमें के और ये तीन टॉपिक इसमें के। आ, चलिए इसमें तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा आप लोगों के लिए, मान लीजिए इसमें जो है मानते सिर्फ दो ही topic, sorry, okay okay okay, so sorry, जो प्रीवियस स्लाइड में जो है आप लोग टारगेट बनाइए uh, कि आप लोगों को जो है वो uh, मकर संक्रांति तक कितने टॉपिक पढ़ने हैं। तो जो मैंने अभी आप लोगों को टॉपिक डिस्कशन किया थे एक स्लाइड में फिजिक्स में, तो आप कम से कम टारगेट रखिए कि 2 से 3 टॉपिक हमको फिजिक्स के और 2 से 3 टॉपिक केमिस्ट्री के जो है 14 तारीख तक हमको ख़त्म करके तभी हम खिचड़ी खाएंगे, वरना खिचड़ी खाएंगे ही नहीं। जब तक ये आप अपने अंदर लेके नहीं आएंगे तब तक जो है कुछ नहीं होगा, ओके। और इसके अलावा किसी को कोई भी क्वेश्चन हो, चाहे वो स्टडी रिलेटेड हो, चाहे वो उसको कोई भी प्रॉब्लम आ रही हो, प्लीज़ आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। किसी भी टाइम आप लोग पिंग करिए, कमेंट करिए, मैं कोशिश करूंगा आप लोग के रिस्पॉन्स जो है वो जितना जल्दी हो सके आप लोग को दे सकूं, okay. So thank you so much, thanks to all. Please video को ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए और कोई भी डाउट हो, कोई भी दिक्कत हो, आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। बशर्ते बस कंडीशन यही है कि आप खुद को इम्प्रूव करें, किसी को प्रूफ करने मत जाएं। और दूसरी चीज़ जो मैंने आपको बोला कि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व करिए, क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तभी आपका सिलेक्शन होगा, क्योंकि क्वेश्चन ही आपका की फैक्टर है, ओके। चलिए, thank you तो सो मच, thanks to all.